किसी भी चीज़ को बनाने और खाने के लिए अगर हमें किसी समय का इंतज़ार करना पड़ता है, चीज़ का स्वाद भी उतना ज़्यादा बढ़ जाता है और उसे बनाने की उत्सुकता भी। तो मार्केट में भर भर के आई हुई है मूली और सर्दियों का मौसम है तो गर्मा गर्म मूली के पराठे नहीं बनाए तो हमने क्या किया फिर, है ना? और मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं किस तरीके से मूली के पराठे बनाती हूँ। मूली एकदम फ्रेश फ्रेश मूली है और इसके पत्ते थे ना वो भी बहुत सॉफ्ट थे, पर पत्तों की मैं सब्ज़ी बना ली है और मूली के जो आगे और पीछे का भाग है ना वो कट कर लिया है मैंने पहले। इसका बाहर का छिलका देखिए एकदम सॉफ्ट है तो इसे यहाँ पे मैं छिलूँगी नहीं। कद्दूकस का देखिए जो मोटा वाला भाग होता है इसे हम इससे कद्दूकस करेंगे। नमी बहुत है इसमें तो पराठे कैसे बनेंगे, इससे सौगी बनेंगे। तो पहले हम इसका जो पानी है वो निचोड़ लेते हैं। तो एक कपड़ा ले लिया है और इसमें सारा बैटर डालेंगे पहले। कुछ लोग क्या करते हैं इसके पानी को सोक करने के लिए हल्का सा इसे पका लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे ना मूली इतनी फ्रेश थी कि पानी की क्वांटिटी देखिए कितनी ज़्यादा निकली है यहाँ पे। तो इस पानी को यहाँ पर वेस्ट नहीं करना है बिल्कुल भी। इस पानी को हम आटा गूंदने में या किसी दाल के साथ यूज़ कर लेंगे। आटा लगाएंगे इसके लिए और यहाँ पर जो मूली का मैंने पानी बचाया हुआ था ना उसी से मैं यहाँ पे आटा लगाऊंगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके मैं पानी डालूंगी और इस आटे को ऐसे इकट्ठा कर लेना है। देखिए पानी की जो क्वांटिटी है ना वो मैंने कम ही ली है, ज़्यादा मैंने यहाँ पर मूली का जो पानी है वो यूज़ किया है। और यहाँ पर थोड़ा सा लगा लेंगे हम तेल। और ये देखिए आटा कैसा गूंदा होना चाहिए, ये देख रहे हैं ना आप, जैसे मैं इसे प्रेस कर रही हूँ तो वैसे ही आटा एकदम नरम सा गूंदा हुआ है। तो कुछ देर तक इसे अभी रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। पराठे के लिए एक मसाला बनाते हैं। पैन ले लिया है मैंने और एक चम्मच मैंने यहाँ पर तेल लिया है। तो तेल को हल्का सा गर्म कर लिया है। एक चम्मच मूंगफली के दाने लिए हैं और आधा चम्मच अजवाइन लिए। तो अजवाइन क्या करती है, डाइजेशन में बहुत अच्छी हेल्प करती है। साबुत धनिया लिया है और यहाँ पर इन्हें क्या करना है, हमें इसे हल्का सा रोस्ट करना है जिससे कि ना इनका कच्चापन खत्म हो जाए। वन फोर टेबल स्पून हल्दी ली है और वन फोर टेबल स्पून ही मैंने यहाँ पर मिर्च ली है। तो थोड़ा सा स्पाइसी ज़्यादा खाते हैं हम, तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च भी ली है और ना मार्केट में मुझे सब्ज़ी के साथ फ्री मिला हुआ था धनिया, तो इसे मैं क्यों इसे भी क्यों छोड़ना है हमें, ये भी मैं इसी में डालूंगी। बातों बातों में मैं यहाँ पर नमक डालना भूल गई थी, तो एक चम्मच मैंने नमक भी ऐड कर लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। कुछ देर तक हम इसे ठंडा करेंगे और फिर इसे हमें यहाँ पे कूटना है। तो एक ओखली ले ली है और एक टुकड़ा यहाँ पर देखिए मैंने ये अदरक का लिया है। तो अदरक का देखिए जो बाहर का छिलका होता है उसे मैं कभी नहीं छिलती हूँ, इसे मैं ऐसे ही कूटूंगी और पहले इसे कट कर लेंगे पहले हम।
जो मसाला ठंडा करके रखा हुआ था वो भी मैं इसी में डालूँगी। और मसाले को यहाँ पर हमें कूटना एकदम दरदरा कि जब हम पराठे खाएँ ना तो उस टाइम पे बीच बीच में कभी धनिया, अजवाइन और जो हमने हरी मिर्च डाली हुई है उसका टेस्ट ऐसा है जिससे कि हमें इसे खाने की और ज़्यादा लालसा हो, है ना। तो इसी तरीके का नमक पीसना है हमें। ये देखिए इसका मसाला तैयार हो चुका है। आप इसे नमक भी कह सकते हैं, मसाला भी कह सकते हैं और इसे मिक्स कर देंगे हम मूली में। तो अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि बराबर बराबर सारी उसमें जाए। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी लिया है। नमक आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, अगर कम लगता है तो थोड़ा सा नमक आप डाल सकते हैं यहाँ पे। तो ये पराठे का जो बैटर है ना वो भी हमारा तैयार हो चुका है। अब हम पराठे बनाने की ओर चलते हैं। पराठे बनाने के लिए एक ना मीडियम साइज़ की मैंने लोई ली हुई है, तो इसे पतला बेलना है हमें यहाँ पे। प्लीज़ बेलते समय ना आप ये ध्यान मत दीजिएगा कि मैं रोटी किस तरीके की बना रही हूँ। तो गोल रोटी मुझे नहीं आती है बनानी, मैं यहाँ पर पतली ज़रूर बना लेती हूँ लेकिन गोल नहीं बना पाती हूँ। एक पराठा बनाने के लिए दो रोटियाँ यहाँ पर लगेंगी, तो मैं तीन पराठे बना रही हूँ, तो, तो कुल मिला के मुझे छः रोटियाँ यहाँ पे बनानी है। रोटी के ऊपर देखिए मसाले को फैला लेंगे और मसाले को चारों तरफ हमें फैलाना है। ऊपर से एक रोटी और लगाएंगे और इसे चारों तरफ से ऐसे प्रेस करना है। देखते समय केवल ध्यान ये देना है कि हमें इसे दोनों तरफ से पकाना है पहले। तो पहले एक तरफ से पकाएंगे इसे, कुछ देर तक ऐसे ही छोड़ना है, फिर दूसरी तरफ से भी हम यहाँ पे इसे पकाएंगे। तो जैसे ही दोनों तरफ से पक जाए इसके ऊपर ये डालेंगे हम थोड़ा सा तेल और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं और सरसों के तेल में भी। तो रिफाइंड ऑयल ले लिया है और दोनों तरफ से देखिए ऐसे अलट पलट कर हम इसे सेकते रहेंगे। बस गैस का जो फ्लेम होगा यहाँ पर कम आंच पे होगा। तो इन पराठों की ना खासियत ये होती है दो परत वाले, सीखने के बाद आप इन्हें दो पराठों में तोड़ सकते हैं। तो आप इसे एक पराठे को आप फोल्ड करिए, दूसरे को भी फोल्ड कीजिए और तब खाइए। तो इससे क्या होता है, पराठों की क्वांटिटी भी बढ़ जाती है और मेहनत करने वाले को मेहनत कम करनी पड़ती है। तो मैं पर्सनली इसी विधि से पराठे बनाती हूँ और एक पराठा ना मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम स्टफिंग देखिए, गर्मा गर्म पराठा, ऊपर से करारा पतला पतला पराठा और अंदर से स्टफिंग देखिए, है ना मज़ेदार। तो बस इसी तरीके से यहाँ पर मैं सारे पराठे सेक लेती हूँ। आप लोगों के लिए यहाँ पर मैंने इसे सर्व किया है दही और अचार के साथ। लेकिन मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि आप पराठे को फोल्ड कीजिए और एक गर्मा गर्म अदरक की चाय लीजिए। बाहर करारी ठंड है, अंदर हमें मिल रहे हैं गर्मा गर्म पराठे और वो भी चाय के साथ। तो आप इसका जब मज़ा लेंगे ना तो इसका आनंद ही कुछ और है। तो आप लोगों को कहीं से भी ये video मेरी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल में लाइक, शेयर, कमेंट्स और subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ मैं अपने नए एक्सपीरियंस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।